kathasakhi के सभी सुनने वालों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आइए दोस्तों सुनते हैं दीप्ति मित्तल जी की लिखी कहानी, जिंदगी लौट आई। आज सुबह जब मीता ऑफिस पहुंची तो वहां कुछ अलग ही माहौल था। लोग अपने अपने ग्रुपों में बटे खुसर पुसर कर रहे थे। सबके चेहरे पर ऐसे विस्मय के भाव थे जैसे कोई अप्रत्याशित अनहोनी हो गई हो। हाँ, अच्छा कब, अरे यकीन ही नहीं होता। कुछ ऐसी ही विस्मयकारी ध्वनियों की फुसफुसाहट मीता के कानों पर पड़ रही थी। वह घबरा गई। सब ठीक तो है? कुछ हो गया क्या ऑफिस में? वह सीधे अपनी परम सखी और सहकर्मी नीरा के पास गई। अरे यार क्या बताऊं, बात ही कुछ ऐसी है। वो मालती मैडम। नीरा बोलते बोलते रुक गई। मीता का दिल बैठा जा रहा था। अरे क्या हुआ मालती मैडम को, बोलना। पता है कल रात उन्होंने सुसाइड कर लिया। क्या बक रही है, मालती मैडम क्यों करने लगी सुसाइड? कितनी हंसमुख और जिंदा दिल हैं वो। परसों ही तो हमने उनको फेयरवेल पार्टी दी थी, कितनी खुश थी। जरूर किसी और की खबर होगी। तुम लोगों को कुछ कंफ्यूजन हुआ है। नहीं यार, खबर एकदम पक्की है। वो दिनेश है ना, इंटर्न, उन्हीं की सोसाइटी में रहता है। उसी ने बताया आज सुबह ही पुलिस ने बॉडी रिकवर की है। यह सुनते ही मीता के चेहरे का रंग उड़ गया। कल तक जो अच्छी भली चलती फिरती जिंदा इंसान थी, आज उनके लिए महज बॉडी जैसा शब्द। मीता ये बात हजम नहीं कर पा रही थी। तभी मीता और रीना के पास दिनेश आकर खड़ा हो गया। मैडम, सभी लोग मालती मैडम के यहाँ जाने का प्लान कर रहे हैं, आप दोनों चल रहे हैं ना? दिनेश, तुम्हें कुछ पता है कि अचानक ऐसा क्या हुआ जो? मीता के स्वर में अभी भी अविश्वास था। नहीं मैम, सोसाइटी में तो किसी को कुछ पता नहीं। बॉडी के पास रखी नींद की गोलियों की बोतल के आधार पर ही सब सुसाइड का अनुमान लगा रहे हैं। अकेली रहती थी, बेटा भी ज़्यादा आता जाता नहीं था। सब सोच रहे हैं शायद रिटायरमेंट के डिप्रेशन में उन्होंने यह कदम उठाया हो। डिप्रेशन? What rubbish. मीता किसी कटे वृक्ष की भांति धम्म से कुर्सी पर गिर पड़ी। उसके मस्तिष्क में मालती मैम से जुड़ी सभी स्मृतियां चलचित्र की तरह चलने लगी। परसों शाम तक सब ठीक था, कितनी खुश थी। जाते जाते कह रही थी, बहुत कर लिया काम, अब बस आराम। यह कहते हुए उनके आंखों में कैसी चमक थी। फिर अचानक से ऐसा क्या हुआ जो मीता के सामने एक बहुत बड़ा प्रश्न खड़ा हो गया था। शहर की जानी मानी चार्टर्ड अकाउंटेंट मालती मीता की रोल मॉडल थी, प्रोफेशनली भी और पर्सनली भी। और क्यों ना हो, दोनों के जीवन में बहुत समानताएं जो थीं। मीता की तरह वे भी सिंगल पेरेंट थीं। बावजूद इसके उन्होंने अपने बेटे को किसी बात की कमी नहीं होने दी। अच्छी परवरिश दी, अच्छे कॉलेज में पढ़ाया। अकेले ही कितनी मुश्किलों और संघर्षों का सामना करते हुए वे इतने सफल मुकाम पर पहुंची थीं। जब से उनका बेटा अच्छी नौकरी पर लगा था तब से तो वे बड़ी निश्चिंत हो चली थीं। कहती थीं, मीता, अब मुझे ज़िंदगी से कोई शिकायत नहीं है। मेरा बेटा अच्छे से पढ़ लिख कर अपने पैरों पर खड़ा हो गया है। समझो मेरी तपस्या सफल हो गई है। यह कहते हुए उनका चेहरा कितने सुकून से भर जाता था। इतने सालों के अनवरत संघर्ष के बाद अंततः जब उन्होंने ये सुकून पा लिया था तो फिर भला वे आत्महत्या जैसा कदम क्यों उठाएंगी? दो दिन बाद पुलिस छानबीन में मालती के फ़ोन से की गई आखिरी कॉल की रिकॉर्डिंग सामने आई, जो उन्होंने अपने बेटे को की थी। कॉल कुछ इस प्रकार की थी, बेटा मैंने अर्ली रिटायरमेंट ले लिया है। इतने सालों से मशीन की तरह काम कर करके थक गई हूँ। अब तो तुम्हारी जॉब भी लग गई, तो अब मैं फाइनेंशियली भी निश्चिंत हूँ। सोच रही हूँ अब अपना बचा हुआ पूरा समय तुम्हें दूँ, तुम्हारे साथ रहूँ, तुम्हारे लिए अपने हाथों से खाना बनाऊँ। काम के चक्कर में मैं तुम्हें कभी भरपूर समय नहीं दे पाई बेटा। मालती मैडम के स्वर में उत्साह और उमंग थी। चलो शुक्र है भगवान का, फाइनली आपको रियलाइज तो हुआ कि आपने मुझे कभी समय नहीं दिया। मेरे बजाय हमेशा अपने करियर, अपनी जॉब को ही प्रायोरिटी दी है। दूसरी ओर के स्वर में व्यंग और क्षोभ का मिश्रण था। ये क्या कह रहे हो बेटा, मैंने तो तुम्हारे लिए ही सब कुछ। पीड़ा से भरा स्वर हकलाने लगा। ठीक ही तो कह रहा हूँ माँ, सिर्फ ज़रूरतें पूरी करने से, स्कूल कॉलेज की फीस भरने से ही क्या सभी जिम्मेदारियाँ पूरी हो जाती हैं? सच तो यह है कि बचपन से लेकर आज तक जब भी मुझे एक माँ की ज़रूरत होती थी, आप मेरे आसपास नहीं होती थी। आपने मुझे हमेशा कभी डे केयर तो कभी आया के भरोसे ही छोड़ा। खैर छोड़िए पुरानी बातों को, मैं कोई गड़े मुर्दे उखाड़ना नहीं चाहता। मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि अब मैं बड़ा हो गया हूँ, फाइनेंशियली और इमोशनली इंडिपेंडेंट हो गया हूँ। मेरे पास मेरे दोस्तों की अच्छी कंपनी है, मैं अपने सुख दुख उनके साथ शेयर कर सकता हूँ। अब मुझे आपकी, आपके साथ की और आपके हाथ के बने खाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। आप अपनी लाइफ हमेशा की तरह एंजॉय कीजिए और मुझे अपनी करने दीजिए। तुम्हें ना सही मगर मुझे तो तुम्हारी ज़रूरत है। कितना इंतज़ार था मुझे इस दिन का जब। आवाज़ रुंध गई और पूरी बात सुने बगैर ही दूसरी तरफ से बड़ी बेदर्दी से फ़ोन काट दिया गया। उनके बेटे ने वह फ़ोन नहीं काटा था, बल्कि मालती के जीवन की डोर काट दी थी। कानपुर शहर के लोकल चैनल पर यह खबर इस आखिरी रिकॉर्डिंग के साथ खूब प्रसारित हो रही थी। न्यूज़ चैनल चर्चा कर रहे थे कि कैसे आजकल की महिलाएं इतनी स्वार्थी और करियर ओरिएंटेड हो गई हैं। वे बच्चे पैदा तो कर देती हैं, मगर उनकी परवरिश पर ज़रा भी ध्यान नहीं देती। इस कारण बच्चों के जीवन में कितना सोनापन, कितना विद्रोह पनप गया है। चर्चा के लिए बैठा पैनल इस घटना के लिए मालती को ही दोषी ठहरा रहा था। मीता शाम की चाय के साथ यह खबर टीवी पर देख रही थी। यह सब सुनकर वह उद्विग्न हो उठी। वो जानती थी कि बिना किसी सपोर्ट के एक अकेली औरत के लिए घर, बच्चे और नौकरी संभालना कितना चैलेंजिंग होता है। आदमी तो बच्चों की जिम्मेदारी औरतों पर छोड़ बड़े आराम से अलग राह पर निकल लेता है, मगर औरत वह अपनी ज़िम्मेदारी से नहीं भागती। बच्चों को एक अच्छी ज़िंदगी देने के लिए वह चट्टान की तरह मज़बूत होकर हर तरह का संघर्ष करती है। मालती पर किया जा रहा एक एक दोषारोपण उसे अपने मुँह पर फेंका पत्थर प्रतीत हो रहा था। यह घटना उसके उन जख्मों को कुरेद कुरेद कर हरा कर रही थी, जिन्हें वक्त ने बड़ी मुश्किल से भरा था। पुरानी यादें मीता को मायके के उस गलियारे में ले आई, जहाँ वह मात्र सत्रह साल की नवयौवना थी। इलाहाबाद के एक छोटे से कस्बे में रहने वाले मध्यवर्गीय परिवार की छोटी बेटी मीता, जो कॉमर्स साइड से बारहवीं की परीक्षा की तैयारी कर रही थी। माहौल और परवरिश साधारण थी, मगर मीता की आँखों में कुछ बनने के बड़े बड़े सपने पल रहे थे। उन दिनों उसके कस्बे में एक नया नया कोचिंग इंस्टीट्यूट खुला था, जो कॉमर्स के छात्रों को सीए, सीएस, बीबीए आदि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करता था। उसका पता चलते ही मानो मीता के सपनों को एक दिशा मिल गई थी और वह मन लगाकर पढ़ने लगी और आगे अच्छा करियर बनाने के सपने देखने लगी। उसी साल उसकी बड़ी बहन का विवाह हुआ। विवाह समारोह में आए एक परिवार ने मीता को भी अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया। रिटायरमेंट के कगार पर खड़े उसके अध्यापक पिता ने बिना ज़्यादा खोजबीन किए झट से रिश्ते को हाँ कर दी। बड़ी मुश्किल से मीता अपनी शादी को फाइनल परीक्षा तक रुकवा पाई और फिर अपने भविष्य के सपनों को उसी आँगन में दफन कर ससुराल आ गई। अठारह साल की नाजुक उम्र में मीता पक्की गृहस्थन बन गई थी और उन्नीसवें साल में माँ भी। उसकी मासूम बेटी पलक मात्र सात माह की हुई थी कि उसके पति के रंग ढंग बदलने लगे और एक दिन माँ बेटी को उनके हाल पर छोड़ उसका पति किसी और के साथ संसार बसाने चला गया। मीता नन्ही बेटी के साथ मायके आ गई, मगर वहाँ अब कहाँ वह पहले जैसा प्यार और सम्मान था। रिटायर हुए पिता पर तो वे दोनों अतिरिक्त बोझ ही थे। उसके स्वाभिमान ने उसे वहाँ ज़्यादा दिन रुकने नहीं दिया। वह बेटी को साथ ले इलाहाबाद आ गई। कुछ दिन अपनी एक सहेली के घर रही। सहेली के पति की कोशिशों से उसे एक ऐसी गारमेंट फैक्ट्री में नौकरी मिल गई, जहाँ महिला कर्मियों के बच्चों के लिए क्रेच की सुविधा भी थी। इस एक नई शुरुआत ने उसे जीवन में पुनः संभलने का मौका दिया। दिन भर काम से थक हार कर जब मीता मासूम पलक को कलेजे से लगाती तो उसका दिल ममता से रो पड़ता। उसकी एक मुस्कान से वह अपनी सब थकान, सारी पीड़ाएँ भूल जाती। पलक को बढ़ता देख उसके मन में एक संकल्प धधकने लगा कि जो उसके माता पिता ने उसके साथ किया, वह पलक के साथ कभी नहीं करेगी। उसे जीवन में हर वो सुविधा देगी जो एक पिता अपने बच्चे को देता है। उसे आगे बढ़ने का, अपने सपनों को पूरा करने का हर वो मौका देगी जो उसे नहीं मिला। बस फिर क्या था, इस एक संकल्प ने मीता के दफन सपनों में पुनः प्राण फूंक दिए। उसने नौकरी करने के साथ साथ अपनी अधूरी छूटी पढ़ाई भी पूरी करने की ठान ली।
दिन देखा न रात, एक एक करके पेपर क्लियर करती गई और अपनी योग्यता बढ़ाती गई। उसके हिसाब से उसे अच्छी नौकरी भी मिलती गई। कुछ सालों के भीतर भीतर मीता की ज़िंदगी सुव्यवस्थित हो चली। मीता की मेहनत के परिणाम स्वरूप एक वन बी के फ्लैट, पलक के लिए अच्छा स्कूल, उसके लिए एक अच्छी आया, सभी कुछ जुड़ता चला गया। आज वह एक अकाउंटेंसी फर्म में अच्छी जॉब पर थी। पलक भी अपने इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष में थी। मीता ने भी करीब करीब वह सुकून पा ही लिया था जो उसने मालती मैम के चेहरे पर फेयरवेल की शाम देखा था। मगर इस एक घटना ने उसे भीतर तक झकझोर कर रख दिया। उसी दिन से मन में न जाने कैसी कैसी आशंकाएं पनपती जा रही थी। कहीं पलक भी तो मेरे बारे में वही सब नहीं सोचती जो मालती मैम का बेटा सोचता था। मैंने भी पलक को कहाँ भरपूर समय दिया है। उसके बचपन में कभी समय ही नहीं मिला कि उसे गोद में लिटाकर कहानियां सुनाऊं या शाम को पार्क ले जाऊं। उसके स्कूल की पेरेंट टीचर मीटिंग भी कितनी बार मिस की है मैंने। पूरी ज़िंदगी भागते दौड़ते ही निकल गई। मैंने तो पूरी कोशिश की उसे सब कुछ भरपूर देने की, मगर कमियां तो रह ही गई ना। पलक बड़ी है, समझदार है, महसूस तो वो भी करती होगी। आजकल हमारे बीच ज़्यादा बात भी नहीं होती है, वह भी बिजी हो गई है, या शायद इस छोटा सा शायद शब्द अपने भीतर बड़े बड़े तूफानों की संभावनाएं समेटे था। उन्हीं के बारे में सोच सोच कर मीता अवसाद और ग्लानि की भंवर में डूबती जा रही थी। उसकी ममता ने विरोध किया, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। मैंने आज तक जो भी किया सिर्फ पलक के लिए ही तो किया, उसके बेहतर भविष्य के लिए ही तो। मालती मैम भी तो जो कर रही थी बेटे के लिए ही कर रही थी ना। फिर मन की शंकाएं बार बार हिलौरे लेने लगती। ऐसे ही अंतर्द्वंद्वों से घिरी मीता की हालत हफ्ते भर के अंदर अंदर किसी मानसिक रोगी जैसी हो गई। क्या वो अपने दायित्वों को निभाने में विफल हो गई है? क्या वो एक अच्छी माँ नहीं बन पाई? क्या उसकी परिणति भी मालती मैम की तरह ही होगी? रात दिन कुछ ऐसे ही ख्याल उसे घेरे रहते। उसने सोचा भी कि पलक से सीधे बात कर लूं। कांपते हाथों से पलक को फोन लगाया तो अभी मैं बिजी हूँ, बाद में बात करेंगे, इतना कहकर पलक ने फोन काट दिया। पहले से ही संशयों से घिरी मीता को पलक का यूं फोन काटना भीतर तक कचोट गया। उसकी धारणाओं पर जैसे एक और स्टैंप लग गई। हाँ ऐसा ही है, पलक उससे बहुत दूर जा चुकी है, वह अब उसे प्यार नहीं करती। और यह एक अंतिम निष्कर्ष मीता को निढाल कर गया। जब आँख खुली तो मीता ने खुद को अस्पताल में पाया। अर्ध बेहोशी की हालत में सामने देखा तो नीरा खड़ी थी। उसके साथ ही आंखों में आंसू लिए पलक बैठी थी। मम्मा कहते हुए वह जोर से मीता से लिपट गई। मम्मा क्या हुआ था आपको? मेरी तो डर के मारी जान ही निकल गई थी। एक आप ही तो हो मेरी इस दुनिया में, और आप भी, आप अपना जरा भी ख्याल नहीं रखती। पलक के उमाव भरे शब्द मीता को प्राणदायिनी संजीवनी के समान लगे। उसके शरीर में कुछ जान आई।
मैं मैं अब ठीक हूँ। पता नहीं कैसे चक्कर सा आ गया था। मीता संभलते हुए बोली। पलक जैसे फट पड़ी। जरा सा चक्कर, पूरे दो दिन से बेहोश थी आप। डॉक्टर कह रहे थे आप, आप किसी तरह के डिप्रेशन से गुजर रही हैं। आपका बीपी भी बहुत लो हो गया था। मैं बहुत डर गई थी मामा। मेरी प्यारी मामा, कहते हुए पलक पुनः मीता से लिपट गई। आप किसी बात से परेशान हैं मामा? मुझे क्यों नहीं बताया? वो मैंने फ़ोन तो किया था, मीता हकलाते हुए बोली। I am very sorry मामा, मैं आपकी कॉल ढंग से नहीं ले पाई। दरअसल उस रोज़ हमारे कॉलेज में कैंपस इंटरव्यू चल रहे थे, उसी में बिज़ी थी और टेंस भी। You know मामा, आपकी बेटी को इंडिया की टॉप सॉफ्टवेयर कंपनी में जॉब मिल गई है। कॉलेज खत्म होते ही ज्वाइनिंग है, पलक ने चहकते हुए बताया। माँ बेटी की बातों के बीच नीरा ने हस्तक्षेप करते हुए शिकायत की। तुम्हें पता है पलक, तुम्हारी ये मामा क्यों परेशान थी? अचानक से इन्हें लगने लगा था कि ये तुम्हारी अच्छे से परवरिश नहीं कर पाई, तुम्हें पूरा प्यार और समय नहीं दे पाई। क्या कह रही हैं आंटी मामा, आपने ऐसा सोचा भी कैसे? आपको भले ही हो, मगर मुझे इसमें कोई शक नहीं कि मेरी ममा दुनिया की बेस्ट ममा है। आपने जो कुछ भी किया सब मेरे लिए ही तो किया है। कितनी मेहनत, कितना स्ट्रगल, जो परिस्थितियाँ आपके सामने आई, आपने उसमें हमेशा अपना बेस्ट किया है। आपकी इसी क्वालिटी को तो मैं भी फॉलो करने की कोशिश करती हूँ। और आप सोचते हो कि आप अच्छी माँ नहीं हो, how come? और हाँ ममा, एक बात और कान खोलकर सुन लो, इन दो महीनों में जो काम निपटाने हैं निपटा लो, फिर आप मेरे साथ रहेंगी। अब तक आपने मेरा भरपूर ध्यान रखा, मगर अब मेरी बारी है। मैं आपकी सेहत का, आपके आराम का, आपकी सभी ज़रूरतों का पूरा पूरा ख्याल रखूंगी। बहुत हो गया काम, अब आपको करना है सिर्फ आराम। पलक ने रोबीले अंदाज में इतराते हुए कहा। उसकी प्यारी दुलार भरी बातों से मीता का भ्रमजाल टूटकर बिखर रहा था। हफ्ते भर पहले खोई उसकी जिंदगी वापस लौट आई थी। अभी आप सुन रहे थे दीप्ति मित्तल जी की लिखी कहानी जिंदगी लौट आई। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।